हाँ जी कोई ना, देखो देखो फटाफट देखो, स्कैनर कुछ रह गया था क्या? देखो स्कैनर के अंदर फोर, हाँ जी हमने फोर्टीन दिसंबर वाला क्वेश्चन कर लिया था ना? हाँ जी फोर्टीन जून वाला नहीं इसका, हाँ तेरह दिसंबर भी हो गया, इससे पहले वाला भी हो गया, ये दो हज़ार बारह दिसंबर। एक बार रीड कर लेते हैं और मुझे बताना कि तुम खुद करना चाहोगे कि ये हम यहाँ पे करें, कुछ अलग लग रहा है क्या? Priya sales corporation of Jaipur, हाँ नलिन गुड मॉर्निंग। तो हाँ, has a branch at Kota to which goods are sent, okay, at thirty three point three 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 percent above cost. हाँ पूरा बोलो, ठीक है ठीक है। The branch makes sales both for cash and on credit. The branch expenses are paid direct from HO and branch has to remit all cash received from HO bank account at Kota. हाँ, ये तो नॉर्मल लैंग्वेज है, अब तक बहुत पार बढ़ चुके हैं अपन। फॉलोइंग फर्दर डिटेल्स क्या क्या गिवन है आपको? Goods sent to branch at invoice price, मैं कहा ठीक है जी, इससे स्टॉक बढ़ जाएगा, और क्या है। Goods return by branch at invoice price, मैं कहा इससे स्टॉक कम हो जाएगा, और क्या है। Stock at branch opening invoice price to balance brought down, debtor का to balance brought down, sales दे रखा है कैश सेल्स और क्रेडिट सेल्स, सेल्स की वजह से स्टॉक कम हो जाएगा, चाहे कैश सेल्स हो चाहे क्रेडिट सेल्स हो, और क्रेडिट सेल तो डेटर अकाउंट में भी आएगी, डेटर अकाउंट में to branch stock account, okay. Cash receive from branch debtor, तो डेटर अकाउंट के अंदर बाय ब्रांच कैश आ जाएगा, बाय डिस्काउंट अलाउड आ जाएगा, बाय बैड डेट आ जाएगा। Sales return at Kota branch, Kota ही तो बना रहे हैं अपन, हाँ, तो सेल्स रिटर्न है तो ये भी डेटर अकाउंट के अंदर आ जाएगा, by branch stock account, very good, ठीक है जी। सैलरी वेजेज एट ब्रांच खर्चा है, पी एंड एल में आ जाएगा, ठीक है ना, ब्रांच पी एंड एल में to salary and wages. Rent rates and taxes ये भी वहीं आ जाएगा पी एंड एल के अंदर। सन्ड्री एक्सपेंसेस इस ये भी पी एंड एल में वाला, पी एंड एल के दो चार खर्चे ज़रा बढ़ा दिए, और क्या। Stock at branch closing stock भी दे रखा है आपको, वाह, okay, you are required to show, हाँ, ब्रांच स्टॉक एडजस्टमेंट एक्सपेंसेस कर लोगे ना आप लोग, वेरी गुड। लेकिन एक चक्कर पड़ेगा इस क्वेश्चन में, सेल्फ। एक तो कल भी दिया था, वो भी नोट कर लिया होगा ना कौन सा करना है। हाँ किया नहीं, वो कोई दिक्कत नहीं है। हाँ अच्छा, अब देखो इस क्वेश्चन की खास बात क्या है। मैंने गौर किया, मैंने कहा यार स्टॉक का ओपनिंग भी दे रखा है, क्लोजिंग भी दे रखा है, सब कुछ तो दे रखा है, पक्का कुछ तो गोलमाल करेगा, ठीक है ना। सेल वैल्यू कैसे है, सेंट बोल रहे हैं कॉस्ट प्लस 33.3333%, लेकिन बेच कैसे रहे हैं कुछ बोला क्या? कुछ बोला नहीं है कि कैसे बेचते हैं वगैरह। और तो हम तो ये मानते हैं कि इनवॉइस पे ही हुआ है। अब यहाँ पे क्या आया, स्टॉक अकाउंट के अंदर बैलेंसिंग फिगर आया होगा 35,000 का, तो इन्होंने क्या मान लिया इसे, excess of sales over the invoice price, कि हमने इनवॉइस प्राइस से ज़्यादा में बेच दिया होगा, क्योंकि सेल प्राइस का कोई इन्फॉर्मेशन तो गिवन था नहीं, तो इन्होंने बैलेंसिंग फिगर को स्टॉक सरप्लस नहीं माना, स्टॉक सरप्लस नहीं माना, इसे क्या मान लिया, हाँ इसे मान लिया कि भैया हमने इनवॉइस प्राइस से ज़्यादा में बेच दिया होगा, तो ये भी करेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। और मैंने आपको पहले भी कहा था स्टॉक सरप्लस तो रेयर केस होता है, कैसे बढ़ जाएगा भैया स्टॉक, इसका मतलब तुम्हारी अकाउंटिंग में ही गड़बड़ है, ऐसे तो है नहीं कोई चूहे दूसरे के गोडाउन का माल तुम्हारे ला के रख देंगे, ठीक है ना। तो स्टॉक सरप्लस हो गया, शॉर्टेज हो सकता है बट सरप्लस रेयर केस में। तो इन लोगों ने इस चीज़ को क्या कंसिडर कर लिया है कि भैया हमने सेल प्राइस, हमारा जो सेल प्राइस है वो हमारी इनवॉइस प्राइस से ज़्यादा रहा होगा, इसलिए हमारे पैंतीस हज़ार का फ़ायदा शो हो रहा है यहाँ पर। क्लियर है, डिफरेंस शो हो रहा है। ओके, तो एक तो ये चीज़ ध्यान में रखना था, बाकी कोई दिक्कत नहीं है, डेटा अकाउंट वगैरह बन जाएगा। इन्होंने डायरेक्ट यहाँ पे by branch P and L word use किया है, हम बाय बैड डेट और बाय डिस्काउंट अलाउड अलग अलग यूज़ करते हैं, तो और कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाला। अच्छा, डेटा का क्लोजिंग बैलेंस गिवन नहीं था, वो डेटा का क्लोजिंग बैलेंस यहाँ से कैलकुलेट हो जाएगा। ब्रांच एडजस्टमेंट वगैरह में आ ही जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है कि क्या क्या ओपनिंग स्टॉक पे क्या कमाने वाले थे, जो माल भेजा उस पर क्या कमाने वाले थे। अच्छा, भेजा उस पर कमाते हैं वो नेट देखते हैं ना, बहुत सारे होते हैं, to goods and to branch, by goods and to branch, उसमें नेट देख लो। अच्छा, उसमें से क्या नहीं कमा पाएंगे सर, क्लोजिंग स्टॉक पे नहीं कमा पाएंगे, कोई एबनॉर्मल लॉस तो मुझे दिखाई दिया नहीं था। बाकी हम जो ग्रॉस प्रॉफिट है वो पी एंड एल में ट्रांसफर हो जाएगा, फिर पी एंड एल के खर्चे। टू कैश नहीं करना, क्या करेंगे, to salary wages, to rent और टू सन्ड्री एक्सपेंसेस। अच्छा, इसमें सर वो कहाँ गया, वो बैड डेट और डिस्काउंट। अच्छा, ब्रांच एक्सपेंसेस है ये, ठीक है, मैं सोचा ब्रांच पी एंड एल है, ठीक है, ओके। तो खर्चे हैं तो ठीक है, हाँ, जो जो खर्चा किया वो टू कैश कर दिया। ब्रांच एक्सपेंसेस बोला है क्या बनाने को, ब्रांच एक्सपेंसेस हाँ बोला है, जैसे कल वाले क्वेश्चन में था, कल हमने टू कैश किया था, टू आउटस्टैंडिंग वगैरह किया था, ये सब चीज़ें, वैसे यहाँ पर भी कर दो और सारा का सारा। अच्छा, इस बार इन्होंने क्या किया, कल तो हमने डिस्काउंट को भी यहाँ पर डाला था कि नहीं डाला था, आज इन्होंने डिस्काउंट को क्या कर दिया, खर्चों में तो केवल अलग डाल दिया और डिस्काउंट को अलग से डाल दिया। ये कुछ भी कर देते हैं ना, तो अपन भी कुछ भी कर देंगे, ठीक है ना, कोई फर्क।
तरीका क्या होता है? दो तीन तरीके ना, वही चीज़ है। खर्चों को या तो आप एक्सपेंसेस में डालो या नहीं डालो तो डायरेक्ट दिखा दो, इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। अपना एडजस्टमेंट और पी एंड एल अकाउंट सब सेम रहने वाला है। प्रियांशु घर पे पढ़ा था क्या कल? घर पे लॉ नहीं, अकाउंट,
हाँ आपने वो दिए थे क्वेश्चन और वो जो उसमें नेट बच गया था ना लास्ट में कमीशन उसके
बस उतना सा कमीशन निकाला, क्वेश्चन कर लिया, वेरी गुड, समझ में आएगा?
क्वेश्चन भी लिया। हाँ समझ
चलो ठीक है फिर तो, तो कर लोगे ये क्वेश्चन भी अब? हाँ,
ज़्यादा बड़ा बनना है।
क्या बड़ा है छोटा है, क्या करना है? करना तो है नहीं नहीं हाँ। अब 2011 दिसंबर ये भी करना, अगर कोई दिक्कत हो तो बता देना, ठीक है। 10 नंबर का है ये सेल्फ। इतने क्वेश्चंस अगर आप कर लोगे ना तो आपका अपने आप प्रैक्टिस हो जाएगा। इसमें भी मुझे एज सच कोई भी गड़बड़ नहीं लग रहा है। एबनॉर्मल लॉस भी है और नॉर्मल लॉस भी है। जानते हैं ना क्या करना है?
Yes sir.
ओके, अब तो रट गया होगा, बताना।
नॉर्मल लॉस का कॉस्ट और लोडिंग एडजस्टमेंट में आ जाएगा।
रुक जा। और एबनॉर्मल लॉस, वाह रट गया तुमको, गुड। चलिए, तो ये डेटर मेथड भी खत्म, स्टॉक एंड डेटर मेथड भी खत्म। डिपेंडेंट या इंडिपेंडेंट? डिपेंडेंट ब्रांचेस का था, ठीक है ना। और अब हम क्या करेंगे, तो अभी भी हम डिपेंडेंट ब्रांचेस ही पढ़ेंगे। एक और मेथड बाकी था ना, फाइनल अकाउंट मेथड, वो भी तो करना है। तो चलिए देखते हैं फाइनल अकाउंट मेथड क्या हो गया।
हमारे को मिलेगी उसके बाद में पढ़ाओगे। ये हमारे को मिलेगी उसके बाद में पढ़ाओगे।
नहीं देखो फाइनल अकाउंट मेथड, ये जो नोट्स है ना, तुमको लग रहा होगा कि हमारे पास तो है नहीं, सिर्फ आपके पास है, तो भैया ये सिर्फ तुम्हारे मॉडल की कॉपी है, सब कुछ मॉडल में लिखा हुआ है एज इट इज ये वाली चीज़, ठीक है। तो आप मॉडल से भी देख सकते हो फाइनल अकाउंट मेथड। आपके मॉड्यूल में सिलेबस 2016 वालों सबसे पहले फाइनल अकाउंट मेथड ही दे रखा है, और इलस्ट्रेशन नंबर 1 2 3 जो हम आज करने जा रहे हैं जितने हो पाएंगे वो आपके फर्स्ट सेकंड थर्ड नंबर पे, और सिलेबस 22 आपके ये डेटर और स्टॉक एंड डेटर मेथड के बाद में है, लेकिन उसके क्वेश्चंस नहीं है। हाँ, तो क्वेश्चन नहीं दे रखे तो आपको इस शीट के अंदर मिल जाएंगे ये क्वेश्चंस, ठीक है। तो यहाँ से कर लेना। इलस्ट्रेशन नंबर 1 2 3 है सिलेबस 16 का। देखो फाइनल अकाउंट मेथड पढ़ाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्यों?
क्योंकि तुमको ऑलरेडी आता है। कैसे ट्रेडिंग पीएनएल बनाना आता है कि नहीं आता है? हाँ सर आता है। अच्छा, और अपन ने स्कैनर देखा, इसके क्वेश्चन बहुत कम थे, एक या दो, दो क्वेश्चन होंगे ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है ना। लेकिन ये बहुत आसान है। कैसे कैसे बनता है ब्रांच ट्रेडिंग और P and L account, final account method से प्रॉफिट लॉस कैलकुलेट करना है। सबसे पहले ब्रांच के यहाँ हम क्या देख लेंगे, ओपनिंग स्टॉक। ट्रेडिंग अकाउंट में ओपनिंग स्टॉक ही तो आता है, ओके। फिर हमने देख लेंगे कि भैया ब्रांच को हमने कितना माल भेजा, जस्ट लाइक परचेजेस, हम यहाँ परचेजेस लिखते हैं ना, तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, to goods sent to branch या to goods sent from head office, कुछ लिख दो, to goods sent to branch भी लिख सकते हैं और to goods sent, goods receive from head office लिखना चाहिए था, हाँ ठीक है ना।
To goods sent from head.
ये लो जी, to goods sent to branch, okay, एक ही चीज पैटर्न रखेंगे ना, to goods sent to branch, okay जी। फिर उसके बाद क्या होगा, हाँ जी सर कुछ लौट के आ गया होगा तो goods return to H O, less कर दो, परचेज रिटर्न जैसे लेस होता है यहाँ पे लेस हो गया। अच्छा खुद, खुद ने लोकल परचेज किया हो तो टू परचेजेस, खुद के डायरेक्ट एक्सपेंसेस, कोई सेल्स वगैरह, कैश हो चाहे क्रेडिट हो, क्लोजिंग स्टॉक। तो साला ये समझ में नहीं आ रहा कि डेटर स्टॉक में डेटर में तो पढ़ाया क्यों जब इतना आसानी से प्रॉफिट कैलकुलेट हो सकता था, है ना। फालतू में परेशान कर रहे थे इतने टाइम से। हाँ कोई ना, हाँ नहीं वो भी क्या था पूरा डिटेल है ना इसके अंदर, तो क्या हो गया सिर्फ फाइनल अकाउंट्स की डिटेल आ गई, वहाँ पे सारे ट्रांजेक्शन्स पता चल रहे थे आपको कि डेटर के साथ हाँ क्या क्या ट्रांजेक्शन्स हुए हैं, स्टॉक का कहाँ कहाँ मूवमेंट हुआ है, ठीक है ना, कौन सा लोडिंग है, normal loss, normal loss, normal loss तक तक का वैल्यू वहाँ पे रिकॉर्ड हो रहा था, बट यहाँ पे नॉर्मल लॉस वगैरह रिकॉर्ड नहीं होते हैं। हाँ जी, पी एंड एल के अंदर क्या आएगा सर, जैसे खर्चे आते हैं वैसे ही आ जाएंगे और ग्रॉस प्रॉफिट से शुरुआत होगी, सो सिंपल। हाँ ट्रेडिंग और पी एंड एल अकाउंट, बस इतना सही तो है। ये कब, जब आप कॉस्ट पे मेंटेन करते हो, तो इनवॉइस पे करोगे तो क्या होगा, सिंपल लोडिंग हटा देंगे, लोडिंग हाँ are reverse, simple opening stock पे good sent from head office या गुड सेंट टू ब्रांच, ठीक है जी, टू एच ओ वगैरह, ठीक है done, to sorry close stock वगैरह। Now example देखते हैं, पहला रिवर्स मतलब वही,
बिना लिखे उसको कन्वर्ट करके फिर लिखना है ऐसा नहीं या फिर स्टॉक
दोनों तरीका है, दोनों तरीका है, दोनों तरीके से कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। कन्वर्ट करके लिखो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, और लिख दिया अगर उसके बाद, अ, स्टॉक रिजर्व वगैरह लोडिंग वगैरह जैसे नॉर्मल हटाते हैं वैसे नॉर्मल लोडिंग हटा देना। चलिए ये रहा क्वेश्चन आपके सामने, एग्जाम्पल, ठीक है। आप अपने रजिस्टर में लिख सकते हैं फाइनल अकाउंट मेथड और उसका एग्जाम्पल, और सिलेबस 16 वाले लिख सकते हैं इलस्ट्रेशन नंबर 1।
हाँ जी, तो आपका इलस्ट्रेशन नंबर वन, सिलेबस सोलह और बाकी बाईस वाले प्रियांशु और रितिका, ये रहा एग्जाम्पल, देखते चलो। From the following particulars prepare branch trading and P and L account in the books of head office. The Delhi stores invoice goods to Patna branch at cost. Delhi से पटना जाता है at cost, with sales both for cash और credit. Cash received by the branch is remitted to HO. Branch expenses are paid direct from HO. खर्चे डायरेक्ट HO कर देता है, सेल्स का पैसा आप HO को भेज देते हो। अच्छा, एक्सपेंसेस डायरेक्ट कर देता है except petty expenses which are made by the branch. तो मतलब ब्रांच क्या करता होगा, पेटी एक्सपेंसेस करने के बाद बाकी का पैसा आपको भेज देता होगा। ओके, फिर आपको दे रखा है ओपनिंग बैलेंस, स्टॉक है, डेटर है, पेटी कैश है। मैंने कहा अभी तो फाइनल अकाउंट मेथड चल रहा है ना, हाँ, ब्रांच ट्रेडिंग और पी एंड एल बनाना है ना, तो अपने को डेटर की ओपनिंग बैलेंस से क्या मतलब है? ओपनिंग स्टॉक चाहिएगा ट्रेडिंग अकाउंट के अंदर, गुड्स फ्रॉम एचओ या चाहिएगा, सेल्स वगैरह चाहिएंगी, ये पी एंड एल के खर्चे हो गए, ये भी पी एंड एल का खर्चा हो गया, पेटी एक्सपेंसेस, पिलफ्रेज, एबनॉर्मल लॉस कहाँ आएगा
ट्रेडिंग में पी एंड एल में आएगा।
सर? दो जगह आता है एबनॉर्मल लॉस, एक तो ट्रेडिंग के अंदर या तो परचेज में से माइनस हो जाता है या उसको क्रेडिट साइड में दिखा दो, और दूसरा पी एंड एल में डेबिट साइड में, क्योंकि एक्चुअली एबनॉर्मल लॉस इफेक्ट किसको करता है? नेट प्रॉफिट को इफेक्ट करता है। तो ग्रॉस प्रॉफिट को इफेक्ट ना करे इसलिए उसको ट्रेडिंग अकाउंट में हम क्रेडिट साइड में दिखा देते हैं, जिससे हमारे प्रॉफिट रिड्यूस ना हो जाए, और उसको पी एंड एल में डेबिट साइड में दिखाया जाता है ताकि नेट प्रॉफिट को कम कर दिया जाए। ओके, अब तो पक्का रट गया ये हमारा काम। अच्छा, क्लोजिंग बैलेंस किसका काम आएगा? स्टॉक का काम आएगा, डेटर वगैरह तो काम आएगा नहीं। अच्छा, सेल्स रिटर्न भी है तो सेल्स में से लेस कर देंगे, बैड डेट भी है पी एंड एल में दिखा देंगे, डिस्काउंट अलाउड पी एंड एल में दिखा देंगे, goods return to HO purchase return की तरह जो माल आया उसमें से लौटा दिया, और पेटी कैश का बैलेंस मुझे क्या करना है, ठीक है ना। करें शुरू, चलिए। पेटी एक्सपेंसेस गिवन है, तो पेटी एक्सपेंसेस जब गिवन है तो मुझे पेटी कैश के बैलेंस से कोई लेना देना नहीं है। चलो करो, बनाओ in the books of HO branch trading and P and L account. Illustration number one, syllabus सोलह। In the books of HO branch trading and P and L account.
As on या for the year ended,
For the year ended.
for the year ended. अब तो हैंग नहीं होता होगा ये, मतलब वही फाइल गड़बड़ थी। हाँ जी, सबसे पहले क्या आता है, लिख दो टू ओपनिंग स्टॉक। हाँ जी, कितना था सर ओपनिंग स्टॉक? पाँच हज़ार। ओके, पाँच हज़ार। फिर to goods and to branch, just like purchases, क्योंकि ब्रांच को अगर आप माल भेजोगे तो ब्रांच के लिए तो क्या हो गया, परचेज हो गया ना। तो गुड्स एंड टू ब्रांच, और लेस रिटर्न भी कर देंगे तो आपके पास इनर कॉलम में जगह हो तो इनर कॉलम में ही हम लिख देंगे, है क्या जगह? Very good. To goods and to branch कितना है गुड्स फ्रॉम एच ओ? पचास हज़ार, और रिटर्न पाँच हज़ार। पचास हज़ार minus return to H O पाँच हज़ार, पचास माइनस पाँच पैंतालीस। ओके
एक बार क्वेश्चन, एक बार क्वेश्चन आया था सीता और उसने बोला सीता। हाँ, सही है, ऐसी क्वेश्चन।
ठीक है, सबका हाँ नेटिव, सबका हाँ नेटिव प्लेस का टोन तो रहेगा ही रहेगा। <laughs>
इसकी नहीं सर, ये इनकी दूसरी भाषा ही ऐसी चलती है।
हाँ हाँ, हमारी भी तो अलग है, शेखावाटी हमारी भी, ठीक है। बट मैं हाँ ब, नहीं मैं मारवाड़ी में बात करता हूँ। हाँ घर पे भी कर लेते हैं, कभी कोई उस साइड वाला मिल गया तो भी मारवाड़ी में कर लेते हैं, ऐसी बात नहीं है मारवाड़ी में करते नहीं है, बट हाँ मेरे वो टोन आती नहीं है क्योंकि मैं बचपन से हिंदी में बात किया हूँ।
मारवाड़ी।
हाँ देखो, कैश सेल्स, क्रेडिट सेल्स। अच्छा देखो फटाफट आगे बढ़ो, सेल्स किधर लिखेंगे? शुभम तो ऐसे ऐसा शर्मिंदा फील करने लग गया। ऐसा कुछ नहीं है, मज़ा आता है अपनी लैंग्वेज बोलने में, जो आ, सुकून है। अच्छा अपनी लैंग्वेज बोलने में जो सुकून है ना, वो कोई और लैंग्वेज में नहीं है। तीस चालीस सेल्स, तीस हजार चालीस हजार, कोई रिटर्न भी है क्या? तो यही दिखा दें क्या? लेस सेल्स रिटर्न कितना है? ओके चार हजार।
सत्तर माइनस चार कितना होता है? Sixty six thousand. ओके, और क्या क्या आएगा यहाँ पर? लोकल परचेज है नहीं, अच्छा, बैड डेट डिस्काउंट अलाउड वगैरह ये सब कहाँ जाएगा? पी एंड एल में जाएगा। रेट्स सैलरी वगैरह पी एंड एल में, पेटी एक्सपेंसेस पी एंड एल में, पिलफ्रेज लिख दें क्या? बाय पिलफ्रेज लिख दो, कोई बात नहीं, बाय लिख दो ना, बाय पिलफ्रेज। हाँ गौरांशी, बाय पिलफ्रेज कितना? One thousand. Okay, by pilferage of goods या स्टॉक, ठीक है। क्लोजिंग स्टॉक भी आएगा क्या? By closing stock, by closing stock, closing stock कितना है? ये लो जी, पिलफ्रेज भी हो गया, क्लोजिंग स्टॉक आठ हज़ार। तो देखो टोटल लगा के कितना ग्रॉस प्रॉफिट आ रहा है, पच्चीस हज़ार। टू ग्रॉस प्रॉफिट पच्चीस हज़ार। हाँ आर्यन, अब इसी के नीचे क्या हो जाएगा? पी एंड एल चालू, हाँ, बाय ग्रॉस प्रॉफिट पच्चीस हज़ार। और जो जो खर्चे लिखने थे क्या क्या थे सर? सर बैड डेट भी था,
डिस्काउंट भी
डिस्काउंट भी था, ओके, रेट्स एंड टैक्सेस भी था, सैलरी भी था, पेटी एक्सपेंसेस भी थे, और कुछ दिमाग लगाओ, कुछ रह गया है? Yes, abnormal loss, pilferage of goods, लिख दो सबकी वैल्यू। बैड डेट एक हज़ार, डिस्काउंट अलाउड एक हज़ार, रेट्स एंड टैक्सेस तीन हज़ार, सैलरी छः हज़ार, पेटी एक्सपेंसेस एक हज़ार और पिलफ्रेज एक हज़ार। देखो प्रॉफिट अब लग रहा है कि हाँ वाकई में ब्रांच आसान है, क्योंकि इसमें तो कुछ भी नहीं था। नॉर्मल फाइनल अकाउंट वाला क्वेश्चन इसीलिए कम आते हैं ये, क्योंकि ये वाला क्वेश्चन तो फाइनल अकाउंट में कवर हो जाएगा। फिर ब्रांच का नाम क्यों खराब करना? ब्रांच का क्वेश्चन देना है तो डेटर मेथड का या स्टॉक एंड डेटर मेथड का दे देंगे,
किसी मेथड के बारे में नहीं बोल रहा हूँ।
लिखा हुआ होगा पक्का, ठीक है ना, क्योंकि आपको बोलेंगे ना क्या बनाना है, अगला बोलेगा ब्रांच अकाउंट बनाना है तो पता चलता है डेटर मेथड है, अगला बोलता है ब्रांच स्टॉक और ब्रांच डेटर, अ, या ब्रांच एडजस्टमेंट पी एंड एल बनाना है तो स्टॉक एंड डेटर हो गया, अगला बोलता है ब्रांच ट्रेडिंग पी एंड एल बनाना है तो फाइनल अकाउंट मेथड है, तो अपने आप डिफ्रेंशिएट हो जाएगा। बन गया तैयार? ओके चलिए फिर हम आगे बढ़ते हैं। प्रियांशु लिख लिया? आज तो जल्दी जल्दी।
सर आप दो घंटे की क्लास में
अच्छा अच्छा ठीक है, हाँ देखो जानबूझ के धीरे लिखते हो मतलब।
आज संडे में आज संडे में आज नहीं
हाँ
पर सर बताओ।
हाँ देखो छोटा सा एक और question. X limited has its H O in Delhi and branch in Mumbai. H O supply कर रहा है गुड्स ब्रांच को कैसे? इस बार cost plus thirty three point three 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 three. From the particulars given below prepare a branch trading account. अच्छा केवल ट्रेडिंग अकाउंट बनाना है, हाँ। ओपनिंग स्टॉक है, हाँ जी है, आईपी पे है तो लोडिंग हटा देंगे। ओके क्या लिखेंगे? बाय स्टॉक रिजर्व, हाँ जी, या फिर ओपनिंग स्टॉक में ही लेस लोडिंग करके दिखा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि ट्रेडिंग पी एंड एल तो बन रहा है, तो यहाँ पे लोडिंग हटा के रिकॉर्ड कर लिया जाएगा। Goods sent to branch 250, return to H O 10, तो 2,40,000 नेट बचा, लेस लोडिंग। बाय सेल्स कैश और क्रेडिट लेस लोडिंग। हाँ और बोल रहे हो सेल्स में लोडिंग हटाएँगे तो प्रॉफिट कहाँ बचेगा? हाँ मैं कहा लेस लोडिंग, हाँ कर दो लेस लोडिंग, यस यस।
ऐसे कोई प्रॉपर की क्लास में बोलते सर बोलिए एग्जांपल सही है बच्चे देखो तो गलत तो नहीं है ना बच्चे क्या बोले गलत ही है।
डिस्काउंट अलाउड आएगा क्या सर? डिस्काउंट अलाउड तो पी एंड एल में आता है, ट्रेडिंग में थोड़ी ना आएगा। क्लोज स्टॉक लेस, चलो जाओ। और अच्छा ये और है, it is estimated 2% of the goods received are loss through the normal loss. इधर कहाँ दिखाएँगे इसको, कहाँ दिखाएँगे ट्रेडिंग में? हाँ एबनॉर्मल को तो किधर दिखा देते हैं? एबनॉर्मल को तो सर या तो परचेज में से लेस करके या फिर क्रेडिट साइड में। ये नॉर्मल है, इसको कहाँ दिखाएंगे? कहीं नहीं, इसको कहीं नहीं दिखाना, इससे अपने आप क्या हो जाएगा, ग्रॉस प्रॉफिट कम होकर आ जाएगा। ठीक है, बताया था ना वो एक लाख का माल था, नब्बे हज़ार तो बेच दिया, दस हज़ार का नॉर्मल लॉस, दिखाओ ही मत उसको, तो अपने आप प्रॉफिट क्या आ जाएगा, रिड्यूस होकर आ जाएगा। मैं तो वो एग्जाम्पल याद रख लेता हूँ, एक लाख का था, नब्बे हज़ार का बेच दिया, नब्बे हज़ार का माल पैंतालीस हज़ार प्रॉफिट में बेचा, फिर भी जीपी पैंतीस हज़ार आ रहा है। क्यों? क्योंकि वो दस हज़ार का नॉर्मल लॉस शो कर रहा है। याद है तुमको वो एग्जाम्पल? पक्का? ठीक है। हम्म, आज रितिका की दोस्त नहीं है ना तो ये सुस्त है। ये तुम्हारे दोस्त एक दिन आती है या दो दिन आती है, एक दिन नहीं आती, हाँ ऐसा कुछ है। Okay, in the books of H O, कौन सा अकाउंट बनाना है अपने को? सिर्फ trading account, branch trading account as on, okay for the year ended. As on balance sheet होता है और ट्रायल बैलेंस होता है। Trading P and L for the year ended, cash flow statement for the year ended. हाँ अभी देख लेना इसमें ही। हाँ जी, क्या क्या? सबसे पहले to opening stock, okay, to opening stock कितना? चालीस हजार है आईपी पे, और आईपी है क्या? Cost plus thirty three point three three, तो one thirty three point three three हो गया। कॉस्ट सौ रुपये, हाँ, cost plus profit is equals to IP यहाँ पर। तो कॉस्ट अगर सौ रुपये है, प्रॉफिट अगर thirty three point three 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 three, तो आ जाएगा IP one thirty three point three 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 three. या फिर हम इसको क्या, अच्छा अब मेरे को क्या देखना है, आईपी one thirty three point three और प्रॉफिट thirty three point three three. क्या तुम्हारा मन इसको ऐसा बोलने को रेडी है कि सर ये तीन, ये एक और ये चार
एक बटा चार हो जाएगा।
बोल सकते हैं ना? हाँ, एक बट्टा चार हो जाएगा। ठीक है,
हम हिंदी मीडियम ऐसे ही बोलते
मैं भी हिंदी मीडियम से ही हूँ, ठीक है ना। हाँ तो
इसलिए आपकी हिंदी अच्छी है।
हाँ, मैं आदर्श विद्या मंदिर का स्टूडेंट रहा हूँ, जहाँ हम आचार्य बोला करते थे, हाँ ना कि हाँ गुरुजी भी नहीं बोलते थे, आचार्य बोला करते थे हम लोग, ठीक है ना। तो देखो तभी तो मैं इतना सिंसियर हूँ। देखो <laughs> हाँ सुनो, टू ओपनिंग स्टॉक कितना सर? ओपनिंग स्टॉक है चालीस हजार। अच्छा ऐसा है क्या? चालीस हजार को इनर कॉलम में दिखा दे क्या? ओके जी, लेस लोडिंग, और चाहो तो बाय स्टॉक रिजर्व करके भी दिखा सकते हो। अच्छा लोडिंग कैसे हटाओगे सर? ये आईपी पे है चालीस हजार, तो चालीस हजार या तो कर दो सेम शुड बी डिवाइडेड ऐसा, and multiplied by what should be calculated, या इसको वन फोर्थ से मल्टीप्लाई कर लो, एक ही बात है। कितना? टेन थाउजेंड, तीस हजार।
क्वेश्चन आना चाहिए कैलकुलेट।
हाँ आर्यन, कैलकुलेटर की जरूरत ही ना पड़े, सही बात है। अच्छा फिर जो माल भेजा to goods sent to branch, to goods sent to branch,
अभी हम ऊपर वाले कैलकुलेशन में
ऊपर वाली कौन सी?
नहीं।
To goods sent to branch कितना? ढाई लाख, और रिटर्न टू एच ओ दस हजार। तो ढाई लाख का हमने माल भेजा, माइनस रिटर्न कितना? रिटर्न टू एच ओ दस हजार, नेट बच गया दो चालीस, और इसमें जो प्रॉफिट एलिमेंट है वो हटा दीजिए, लोडिंग दो चालीस into thirty three point three three divided by one thirty three point three three, साठ हजार, वन फोर्थ हटाया, बचा कितना? एक अस्सी। ओपनिंग स्टॉक आ गया सर, माल भेजा हुआ आ गया। खुद के लेवल पे कोई खरीदा था क्या माल? नहीं। कोई माल बेचा बेचा? सेल्स, सेल्स में कैश सेल्स भी होगा, कैश सेल्स भी है एक लाख और क्रेडिट सेल्स भी है। रिटर्न है क्या? नहीं, सेल्स रिटर्न नहीं। एक और तीन चार। तो अदिति प्रॉफिट एलिमेंट हटा दें चार लाख का? नहीं हटाना, ठीक है जी। नेक्स्ट और क्या? ओपनिंग स्टॉक लिख दिया, गुड्स लिख दिया, सेल्स लिख दिया, क्लोजिंग स्टॉक साठ हजार बाय क्लोजिंग स्टॉक, ये भी आईपी पे है तो इसका भी प्रॉफिट एलिमेंट हटा दीजिए, लेस लोडिंग साठ हजार इंटू वन फोर्थ पंद्रह हजार, बचा पैंतालीस। ओके नाउ, हाँ आर्यन, टोटल लगाया, हाँ, और ग्रॉस प्रॉफिट कैलकुलेट कर दिया, टू ग्रॉस प्रॉफिट। आर्यन के अलावा और कोई नहीं है क्या ऑनलाइन में? दो लाख पैंतीस हजार। हाँ नलिन, तो आंसर करो। हाँ गौरांशी, तो ये तो बहुत आसान है, ऐसा ही पेपर में आ जाए बस, ठीक है। वो भी दस नंबर। अच्छा हाँ, ये इलस्ट्रेशन नंबर टू था आपके मॉड्यूल का। Now illustration number three, final account method तो आज ही खत्म हो जाएगा एक घंटे की क्लास में। एक घंटा मुझे और दे देते थे ना तो मैं आज <laughs> चैप्टर खत्म कर देता आज। खैर कोई ना, देखो,
कोई दिक्कत नहीं सर, अपने तो आराम आराम से कर
हाँ देखो next, Y limited with its HO in Delhi invoice goods to its branch at Patna at 20% less than the catalog price. फिर आ गया तो हाँ जी, दिल्ली गुड्स इनवॉइस कैसे कर रहा है प्र-, अ, पटना को? 20% less than the catalog price which is cost plus 50, मतलब परसेंटेज भी चेंज नहीं करते ये लोग। हाँ बच्चे को रट जाए बस। हाँ
Price one twenty.
with instruction that cash sales, cash sales invoice पे होना है और क्रेडिट सेल्स कैसे होना है, कैटलॉग प्राइस पे होना है, less discount on 15% on prompt payment. अच्छा ये तो सेम लग रहा है वो प्रॉम्प्ट पेमेंट वाला। अच्छा ठीक है ओके। तो कैश सेल्स तो हम करते हैं इनवॉइस प्राइस पे, लेकिन इस बार मेथड अलग हो गया ना, और क्रेडिट सेल्स कर रहे हैं कैटलॉग पे, और उस पर डिस्काउंट भी मिल जाता है, दे देते हैं हम लोग किनको, जो हमें जल्दी पेमेंट करते हैं। कितना डिस्काउंट देते हैं हम उनको, 15%। From the following particulars prepare branch trading and P and L account for the year ended 31 March 2013 in HO books so as to show actual profit and loss. ठीक है, ट्रेडिंग पी एंड एल बनाना है, बना सकते हैं। Opening stock at invoice price, तो लोडिंग हटा देंगे, यस और नो?
यस और नो?
यस।
अच्छा, हम्म, क्या होता है यस और नो? सुना ही नहीं तुमने, ठीक है। हाँ जी, आप इनवॉइस प्राइस है, आप इसे कॉस्ट पे शो कर देंगे, ठीक है ना, इसका लोडिंग हटा देंगे ऑब्वियसली। ओके, डेटर्स का ओपनिंग बैलेंस अभी तो कोई काम का नहीं लग रहा मेरे ट्रेडिंग पैनल में, तो कोई कैलकुलेशन में कोई काम आ गया तो एक अलग बात है कि डिस्काउंट वगैरह कैलकुलेट करना पड़ गया कि डिस्काउंट कितना अलाउड किया है। गुड्स रिसीव फ्रॉम एचओ ये आ जाएगा, आईपी पे हटा देंगे, इसमें से रिवर्स कर दो, रिटर्न वाला, रिटर्न है क्या? नहीं सर, रिटर्न कहीं दिख नहीं रहा है।
सर सेम अमाउंट है।
अच्छा, अमाउंट भी सेम है सेम, अच्छा अच्छा, बस मेथड चेंज हो गया।
वन थर्टी
नहीं वो तो बड़ा था ना।
वो ये आईपी पे था अकाउंट
उसको तो इसको हमने चेंज करके दिया था।
हाँ, cash sales, credit sales, by sales में आ जाएगा।
चेंज करके
कैश रिसीव फ्रॉम डेटर, ये डेटर अकाउंट में आएगा, ये डेटर के ट्रांजेक्शन भी दे रखे हैं, है ना। डेटर का ओपनिंग बैलेंस, क्रेडिट सेल्स हो गया, कैश रिसीव फ्रॉम डेटर हो गया, डिस्काउंट अलाउड टू डेटर हो गया। अच्छा, डिस्काउंट अलाउड टू डेटर अपने पी एंड एल में भी आ जाएगा, और डिस्काउंट अलाउड तेरह तीन सौ पैंसठ सेम।
मैं ये वही
अच्छा अच्छा, सेल्स बदल दी थोड़ी, ठीक है।
सेम
डिस्काउंट मतलब वो डिस्काउंट का अमाउंट तो अपने को रटा हुआ है, फिर वो नाइन्टी परसेंट वाला वही सब रहने वाला है। हाँ जी, एक्सपेंसेस कितना, छः हज़ार का, पी एंड एल में आ जाएगा। हाँ सर, पी एंड एल में आ जाएगा। Remittance to H O, H O को इतने रुपए भेजे, मैंने कहा ट्रेडिंग पी एंड एल में भेजेगा, क्या करना है ट्रेडिंग पी एंड एल में इतने रुपए भेजेगा, कोई लेना देना नहीं है। डेटा का closing balance, okay, data account में भी काम आ जाए, डेटा अकाउंट में काम आ जाएगा, ट्रेडिंग पी एंड एल में तो काम है नहीं इसका। Okay, cash in hand closing balance, ठीक है। स्टॉक, हाँ ये काम आ जाएगा, क्लोजिंग स्टॉक आईपी पे तो लोडिंग लेस करके हम दिखा देंगे। Okay, it is further reported that part of stock at the branch was lost by fire. अच्छा, नुकसान हो गया, loss by fire, not covered by the insurance, मतलब कंप्लीट नुकसान, सारा का सारा नेट लॉस है, पीएनएल में चला जाएगा। During the year whose value is to be ascertain, अच्छा उसका पता लगाना है उस वैल्यू का, तो वो तो स्टॉक अकाउंट बना के पता लग पाएगा। And provision should be made for discount, अच्छा प्रोविजन भी बनाना है और पिछले साल के ट्रेंड के बेसिस पर प्रॉम्प्ट पेमेंट, ये तो सेम वैसा ही हो गया। करो, चालू हो जाओ। सबसे पहले तो आप क्या बनाओगे, पता लगाओ नुकसान कितना हुआ है, वो स्टॉक डिस्ट्रॉयड बाय फायर का पता लगाओ स्टॉक। अच्छा, और उससे भी पहले अगर आपको लिखना हो तो वो लिख लो क्या, हाँ assume
अच्छा वो
cost is equals to सौ रुपये, तो कैटलॉग प्राइस क्या होगा, कॉस्ट प्लस फिफ्टी परसेंट। सो हाँ जी, कैटलॉग प्राइस।
So catalogue prices, catalogue price बोल दो, लिस्ट प्राइस बोल दो, एक ही बात होती है, है ना। Catalogue price is 150 and, uh, invoice price is yes 120, सौ प्लस पचास परसेंट और एक सौ पचास माइनस बीस परसेंट। अब बताइए मुझे स्टॉक, तुम कैलकुलेट करके बताओ कितना स्टॉक का नुकसान हो गया है। स्टॉक का नुकसान आईपी पे कैलकुलेट कर लें, क्या दिक्कत है? सब कुछ आईपी पे है तो स्टॉक का नुकसान भी किस पे आ जाएगा? आईपी पे आ जाएगा। और तुमको कॉस्ट पे कैलकुलेट करना है तो कॉस्ट पे कैलकुलेट, आईपी पे आएगा बाद में कॉस्ट में कन्वर्ट कर लेंगे। हाँ कैसे कहा, वो बेटर है, सब कुछ आईपी पे है, एक वो एक को बदलना पड़ेगा, बाकी से वरना सबको बदलना पड़ेगा। तो बताओ स्टॉक डिस्ट्रॉयड बाय फायर, बनाओ वर्किंग नोट। ये तो पहला वर्किंग नोट हो गया आपका, दिस वन। अब दूसरा, stock destroyed by fire, lost by fire. देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। बस ऐसे देख के नहीं बताना था। ओपनिंग स्टॉक 12 का है सर, फिर और माल भेजा गया एक बत्तीस का, तो 12 और एक बत्तीस कितने हो गए? हाँ लिखते चलो साथ साथ, हाँ लिखते चलो साथ साथ। Opening stock plus goods receive from, account बनाने की जरूरत थोड़ी ना, बना रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, ब्रांच स्टॉक अकाउंट बना रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है। स्टॉक में ओपनिंग आ गया टू, बैलेंस ब्रॉट डाउन, फिर क्या आ जाएगा to goods and to branch एक बत्तीस, ठीक है। फिर क्या आएगा? हाँ जी बाय, हाँ सेल्स, सेल्स में ये जो, ये तो इनवॉइस प्राइस पे ही है 46,000, तो कैश सेल्स तो किस पे है? इनवॉइस पे ही है, लेकिन जो क्रेडिट सेल्स है वो किस पे है? कैटलॉग पे है, तो उसको बदलना पड़ेगा इनवॉइस पे। ओके तो 1 लाख, यस, इसको बदलना पड़ेगा। इस 1 लाख का हमें इनवॉइस प्राइस देखना पड़ेगा। 1 लाख, कैटलॉग प्राइस कितना? 150, और इनवॉइस कितना? 120, कितना हुआ? 80,000। ओके जी, तो 12 प्लस एक बत्तीस, ये तो माल ब्रांच पे था, उसमें से 46,000 का इनवॉइस प्राइस का बेच दिया गया कैश सेल्स प्लस, और उसके बाद माइनस एक और क्या 80,000 का बेच दिया उधारी इनवॉइस प्राइस का, और अभी भी बचा हुआ कितना है? 15, वो भी हटा दो, लेस अभी भी बचा हुआ, लेस अभी भी कितना बचा हुआ है? 15,000, बाकी जो बचा वो लॉस्ट बाय फायर हो गया है, by stock lost by fire.
सिंपल। लिखवाने की जरूरत है क्या? नहीं लिखवाने की जरूरत है। अच्छा, अकाउंट बनाया है या नॉर्मल? नॉर्मल भी ठीक है। देखो स्टॉक लॉस बाय फायर, अगर नॉर्मल की बात करूं तो ओपनिंग स्टॉक कितने रुपए का है?
Twelve
IP 12,000 plus goods sent to branch
one thirty two.
IP कितना? 132। ओके, उसमें से माइनस करते चलो। हाँ जी, जो आपने माल बेच दिया, invoice price of goods sold कितना आया माइनस कितना गए तो देखना होता है। तो इनवॉइस इनवॉइस पे देख रहे हैं अपन सारा, या तो कॉस्ट कॉस्ट पे देख लो या आईपी आईपी पे देख लो। तो invoice price of goods sold, इसमें क्या, एक तो कैश सेल्स वाला 46,000 है, वो तो एज इट इज लेस हो जाएगा, और एक हो गया क्रेडिट सेल्स वाला, तो क्रेडिट सेल्स थी अपनी 1 लाख की, ये क्रेडिट सेल्स हम कहते हैं कैटलॉग प्राइस पे 150 पे, हमें इसका आईपी चाहिए, 120 से मल्टीप्लाई कर दिया, कितना आया? 80,000। अच्छा,
कैटलॉग में।
हम्म, और अभी भी माइनस कर दो, क्लोजिंग कितना बचा हुआ है? हाँ जी, 15,000 अभी भी बचा हुआ है। अब देखो कितना आंसर आ रहा है, 3,000, that is stock loss by fire. Simple. Okay, ये आईपी है या सब आईपी? हाँ जी आईपी, सब आईपी पे है। और जो आईपी पे उसका लोडिंग हटाना, अपने ट्रेडिंग पेनल तो कॉस्ट पे बनता है वैसे भी। ठीक है, लिख लिया प्रियांशु लिख रहा है, लिख लो, और जिसने लिख लिया वो बनाओ ट्रेडिंग पी एंड एल।
इसको डायरेक्ट उसमें ट्रेडिंग
डायरेक्ट भी दिखा सकते हैं, बार बार लेस लोडिंग करने की जरूरत नहीं है। जैसे अपन यहाँ पे कर रहे हैं ना, convert, same should be divided and multiply what should be, वैसे ही कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। हो गया, ठीक है। अब आपको बनाना है क्या? अच्छा वो डिस्काउंट वाला भी वर्किंग नोट बनाना है या कल वाला एक यूज़ ले लें? कल वाला यूज़ ले लें, हाँ, लेकिन क्या अमाउंट चेंज नहीं होगा क्या? डम्बो
डिस्काउंट का बना के
डेट।
हाँ देखो, provision for discount on debtor change होगा ना, provision for discount on debtor कितना? कल सबसे पहले क्या लिखा था अपन ने? हाँ जी, सबसे
सेम बनेगा।
सेम बनेगा। पहली वाली लाइन बताओ सबसे।
Account payable during the year.
नहीं, सिर्फ इतना सा थोड़ी लिखा था,
हाँ ये payment during the year.
Prompt payment during the year.
Prompt paying debtors
हाँ ठीक है।
during the year, वो डेटर नीचे भी तो लिखा था मैंने।
क्या लिखा था?
हाँ, prompt paying debtor during the year कितने हैं?
Three six six five.
13365 divide by 15%, 89 100। Okay, फिर क्या लिखा था?
Payment.
Total debtors who made payment, who made payment during the year. अब वो टोटल डेटर्स जिन्होंने पैसा दिया, कितना कैश कलेक्शन है देखो, 85635।
Okay, sorry, eighty five sixty five.
Eighty five.
कल पैंतालीस छः सौ पैंतीस अलग दे रखा था और चालीस हज़ार अलग दे रखा था, आज दोनों को जोड़कर दिखा दिया 85635। हाँ जी, 85635 तो पैसा आ गया, प्लस जो इनको डिस्काउंट दिया हमने 13,365, 99,000 के डेटर्स ने हमको पैसा ला के दिया, जिनमें से हमने कुछ डेटर्स को 13,365 का डिस्काउंट दे दिया। हाँ प्रियांशु क्या बोल रहे हो?
फिर प्रमोट पेमेंट हो जाएगी।
प्रॉम्प्ट मतलब अर्ली पेमेंट, ठीक है ना, प्रॉम्प्ट मतलब अर्ली पेमेंट, प्रॉम्प्ट पेमेंट मतलब early payment. Now percentage of, हाँ प्रॉम्प्ट पेमेंट, किन्होंने जल्दी पेमेंट किया?
Eighty one, eighty nine.
89 100 divide by 99,000 into 100,
Ninety percent.
यहाँ तक तो सेम था। अब बस प्रोविजन का अमाउंट अलग आ जाएगा, प्रोविजन टू बी मेड, ये भी सेम आ गया। क्लोजिंग डेट सेम है क्या? कितने हैं? अरे अरे सेम है फिर तो।
आपने
11,000 का नाइन्टी परसेंट, ग्यारह हज़ार क्लोजिंग डेटर्स हैं, तो हमें लग रहा है कि अगली बार भी क्या होंगे, इनका 90% लोग जल्दी पैसा दे देंगे और उनको हम डिस्काउंट देंगे 15% का। कितना आया?
वन
1485। कुछ गड़बड़ है। अरे बेटा कुछ तो गड़बड़ है, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है।
वो डेटर का क्लोजिंग
यहाँ पे चेंज है।
लेटर अकाउंट से कुछ कैलकुलेट करने के लिए कुछ नहीं बच रहा ना।
नहीं है, कुछ
प्रोविजन इसमें वन थ्री थ्री सेवन बन गया।
इन्होंने गलत कर दिया। क्या लिखना है? तू लिख के मुझे
हम्म
ये सर ये नाइन्टी नाइन थाउजेंड
इनका गलत है ना?
देखते हैं। हाँ तो मॉड्यूल में जो आंसर दे रखा है उसको गलत मान लेना, अपना वाला सेम आना। कितना आ रहा है? वन फोर
एट फाइव
एट फाइव, ठीक है, वन फोर एट फाइव, डन। ये ऐसे ही होगा। अच्छा अब आप बना लोगे क्या बताओ, टाइम हो चुका है, बना लोगे पक्का? कितना आंसर आएगा?
चालीस हज़ार का ग्रॉस प्रॉफिट आ रहा है।
इकतालीस हज़ार तो ग्रॉस प्रॉफिट आ जाएगा, और नेट प्रॉफिट कितना आ जाएगा
देखिए
सर? नेट प्रॉफिट आ जाएगा इकतालीस हज़ार ग्रॉस प्रॉफिट माइनस छः हज़ार के ब्रांच एक्सपेंसेस माइनस तेरह हज़ार तीन सौ पैंसठ का डिस्काउंट अलाउड माइनस पच्चीस सौ, अच्छा माइनस पच्चीस सौ का loss by fire. Sir loss by fire पच्चीस सौ कैसे आया? तीन हज़ार तो इनवॉइस प्राइस थी, तो कॉस्टिंग पच्चीस सौ था, और माइनस वन फोर एट फाइव का प्रोविजन one seven Six five zero, कल वाला ही था सत्रह हज़ार छः सौ पचास, कल भी यही प्रॉफिट आया था, बस सेम
one five zero six five zero.
इसका होगा
सत्रह हज़ार छः सौ पचास।
Eighty five six five one three three one three three six five में फाइव सिक्स।
क्या बोल रहे हैं? वो लिखना नहीं भूले, वो इसकी कभी-कभी गायब कर देता है ये। ये लो, ये मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, बाकी ये गलत, हाँ ये भी करेक्ट होगा। अभी ये हैंग हो गया। चलो कर लोगे क्या पक्का? ट्रेडिंग पैनल में कोई मुश्किल थोड़ी ना है। ओके जी, चलो फिर थैंक यू। तैयार है ये फिर फाइनल अकाउंट मेथड? ये तो बहुत आसान था। चलिए okay then, thank you, take care and bye. चलो अब ये सही अपने आप कर लेना, ये कट गया है ना, ठीक।